हेलो स्टूडेंट्स, चैप्टर 8 चल रहा था Introduction to Trigonometry. ये लेक्चर नंबर 24 है, ठीक है। ये class 10th चल रही है, सब्जेक्ट है मैथमेटिक्स। मेरा नाम हुआ प्रशांत कुमार पांडे, आप लोग देख रहे हैं Maths World Education. ये मे बी आज लास्ट वीडियो होगा और नहीं तो फिर इसके बाद एक और वीडियो होगी, ठीक है। और एक छोटा सा अपडेट, अगर WhatsApp Group को ज्वाइन कर लो भाई, बहुत सारे चीज़ें वहाँ बेनिफिट मिलेगी, नोट्स वगैरह सब मिलेंगे, ठीक है। आज का जो हमारा टारगेट रहेगा ना, वो टारगेट रहेगा क्वेश्चन नंबर ये सिक्स, सेवन, एट, ये तीन क्वेश्चन को देखना, ठीक है। और अगर टाइम मिलती है, ठीक है, क्योंकि ज़्यादा लंबा वीडियो नहीं बनाना, तो ये दो क्वेश्चन भी आज हम लोग डील करेंगे। पर बेसिकली जो आज हमारा टारगेट रहेगा वो क्वेश्चन नंबर 6, 7 और 8, इन तीन क्वेश्चन को आज हम लोग को देखना है, ठीक है। एनी how, तो चलो चलते अपने स्लाइड की ओर। तो देखो इस क्वेश्चन को हम लोग सॉल्यूशन कैसे करेंगे। तो पहले मैं हर बार इस, इस वाले क्वेश्चन को जब भी डील करने से पहले एक बार मैं हमेशा आप लोगों से कहता हूं कि इन क्वेश्चन को अच्छा से एक बार एनालिसिस करो, ठीक है, इनको देखो। तो अगर तुम अच्छा से एनालिसिस करोगे तो तुम्हें पता चलेगा कि ये जो क्वेश्चन है वो अंडर रूट में है और यहाँ जो आंसर है वो अंडर रूट में नहीं है। तो हम लोग ऐसा क्या करेंगे कि इसको अंडर रूट से बाहर लाया जाए, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, तो हम लोग किसी ना किसी तरीका से यहाँ जो ये नंबर है, देखो यहाँ पे ये जो नंबर है under root one plus sine A और वन माइनस साइन ए, अगर इनको मैं स्क्वायर कर दूं, ठीक है, किसी तरह से अगर ये स्क्वायर हो जाता है और ये भी स्क्वायर हो जाता है तो ये रूट और स्क्वायर कैंसिल होगा और जो वैल्यू आएगी अब बस हमें उसे कैलकुलेट करके ये लाना होगा। समझे बातों को? यानी कि जो अंडर रूट के अंदर जो वैल्यू दी हुई है ना, हमें किसी तरीके से उसे कम करना है या फिर उसे खत्म कर देना है। ये रूट वाला जो किस्सा है ना, उसे किसी ना किसी तरीके से खत्म करना है। तो देखो अब हम लोग क्या करेंगे यहाँ पे इसको रूट स्क्वायर लाने के लिए, वो सोचो। तो अगर जस्ट इमेजिन करो कि ठीक है, हम लोग किसी तरह यहाँ बेस में स्क्वायर बना देते हैं, ठीक है, यहाँ जो बेस है अगर इसमें स्क्वायर बना देते हैं तो फिर हमारा सारा काम हो जाएगा, ठीक है। अब हम लोग कैसे स्क्वायर बनाएं, तो जस्ट इमेजिन करो कि अगर हम इसको रैशनलाइज कर दे, ठीक है, अगर हम इसको ऊपर पे अगर स्क्वायर लाना है, ठीक है, तो हम लोग उसी नंबर से ऊपर और नीचे अगर मल्टीप्लाई कर दे, जैसे कि sine A divided by one minus sine A, ठीक है, अगर इसको हम लोग वन प्लस साइन ए से अगर मल्टीप्लाई कर दे, हम बस ऐसा ही बता रहा हूं मैं बस अभी समझने के लिए, और वन प्लस साइन ए से फिर डिवाइड, इसको डिवाइड भी कर दे तो ये तो वन हो जाएगा और इसमें कोई फर्क पड़ेगा नहीं। लेकिन इससे क्या हुआ कि ये दोनों स्क्वायर हो जाएगा और ये कहीं ना कहीं बाहर हो जाएगा। और प्लस करने से एक और बेनिफिट हुआ कि ये कहीं ना कहीं हमें one square minus sine square A बन जाएगा और इक्वल टू होता है कॉस स्क्वायर ए। ये आइडेंटिटी होती है। अब ये भी स्क्वायर पे आ गया, देखो डिनोमिनेटर भी स्क्वायर पे आ गया। अब जब डिनोमिनेटर स्क्वायर पे आएगा तो इस पे अगर रूट लगा, चूंकि रूट लगा हुआ है ना पूरा क्वेश्चन पे, तो स्क्वायर से स्क्वायर रूट कैंसिल हो जाएगा और कॉस कॉस आ जाएगा।
इसीलिए बेनिफिट है हमें वन प्लस साइन ए से क्या करना पड़ेगा, मल्टीप्लाइड करना पड़ेगा और डिवाइड भी करना पड़ेगा, जिससे हमें क्या मिलेगी, यहाँ पे जो अंडर रूट का जो झमेला है ये झमेला खत्म हो जाएगा, ठीक है, और सीधा सीधी हमारा वैल्यू आ जाएगी। मगर एक और डॉट है और वो डॉट कुछ ऐसा है, वो समझना। अगर मैं इस रूट को, ठीक है, ये जो रूट को, क्योंकि हमको हमारा टारगेट है रूट को हटाना, तो हम लोग वन प्लस साइन ए को और वन माइनस साइन ए को अगर हम लोग मल्टीप्लाई कर देते हैं वन माइनस साइन ए से divided by one plus sine A से, वन माइनस साइन ए, क्योंकि ये दोनों कैंसिल होना चाहिए ना, हाँ वन माइनस साइन ए से, तो ये तो कैंसिल हो जाएगी और बचेगा वन, और वन को किसी भी नंबर से मल्टीप्लाई करते हैं तो क्वेश्चन ही आएगा। इसको इतना ऐड किए इससे कोई फर्क नहीं पड़ा क्वेश्चन पे। लेकिन एक बात बताओ, हम ऐसा क्यों नहीं कर सकते? ये ये भी तो पूरा आंसर आएगा ना, वन माइनस साइन ए, ऊपर में कॉस स्क्वायर ए बचेगा जो कि स्क्वायर के फॉर्म में है, और यहाँ भी वन माइनस साइन ए ये भी स्क्वायर के फॉर्म में है, तो रूट तो कैंसिल हो जाएगा। लेकिन देखो फिर यहाँ दिक्कत हो जाएगी कि जो हमें वैल्यू चाहिए सेक ए और टेन ए वो तो मिलेगा ही नहीं, फिर वो मिलेगा ही नहीं तो फिर हम लोग इतना झंझट करके क्या फायदा हुआ। लेकिन जस्ट इमेजिन करो कि अगर ये वाला रहा तो यहाँ पे तो स्क्वायर आ जाएगा कॉस स्क्वायर, और ऊपर में आ जाएगा वन प्लस साइन ए, ठीक है, वन प्लस साइन ए। तो अब जब इसको करेंगे तो कॉस स्क्वायर चूंकि हट चुका होगा रूट से, तो वन बाय कॉस ए का सेक ए हो जाएगा और sine A by cos A tan A हो जाएगा। देखो कितना अच्छा अप्रोच मैंने यहाँ पे दिमाग लगाया, ठीक है। तो चलो सॉल्यूशन करते हैं अब। अब चूंकि हम समझ चुके हैं हमें किसी ना किसी तरीके से जो रूट दिया हुआ है इस रूट को हमें हटाना है, ठीक है। तो पहले ये जो क्वेश्चन है उसको जस्ट एज एट इज उतार दो, तो हो जाएगा वन प्लस साइन ए, ठीक है, और डिवाइडेड में वन माइनस साइन ए। हमें मल्टीप्लाइड करना है किसी भी नंबर से ताकि ये जो नंबर है ऊपर वाला वो स्क्वायर के फॉर्म में आ जाए और ये कट जाए। तो हम लोग क्या करेंगे, इसको one minus sine one plus sine A से मल्टीप्लाइड कर देंगे। अब देखो ऊपर वाला तो हो चुका है, लेकिन ये वाला वन प्लस साइन ए जो है वो एक्स्ट्रा आ चुका है। अब हमें क्या करना होगा, इसे एक बार डिवाइड भी कर देना होगा ताकि ये जो है सो संतुलन रहे थानोस की आवाज में, ठीक है। संतुलन बनाना है ना हमें धरती का, तो इसीलिए हमें यहाँ पे एक क्या करना होगा, इसको मल्टीप्लाइड करना होगा, डिवाइड भी करना होगा। अब ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे, जस्ट इमेजिन करो ये कैंसिल हो गया, बचेगा वन, और वन को मल्टीप्लाई करेंगे वैल्यू तो वही आएगी, तो कोई तो दिक्कत हुआ नहीं, ठीक है। अब हम लोग को यहाँ बेनिफिट क्या मिल गया कि वन प्लस साइन ए जो है वहां पे वन प्लस साइन ए का होल स्क्वायर हो जाएगा, इसका होल स्क्वायर हो गया। और नीचे पे जो आ गया देखो यहाँ पे क्या फॉर्मूला लग गया, अब यहाँ पे जो फॉर्मूला लगेगा वो लगेगा A square minus B square का, ठीक है। वो क्या होता है, A plus B A minus B, ठीक है, A plus B A minus B होता है। यहाँ पे कहीं पे लिख लो A plus B A minus B, ये होता है, ठीक है, तो अब हम लोग यहाँ पे लगा सकते हैं a plus b a minus b दिख रहा है, तो हम लोग यहाँ पे सीधा a square minus b square लगा देते हैं। तो क्या हो जाएगा, ए स्क्वायर यानी कि वन का स्क्वायर और बी स्क्वायर मतलब साइन स्क्वायर ए। ये चूंकि रूट में था तो रूट लगा दो। अब हम लोग का जितना भी गेम है वो रूट को ही हटाने का टारगेट था, तो रूट को जब हटाएंगे तो देखो ये स्क्वायर, ये जो रूट है वो न्यूमिनेटर और डिनोमिनेटर में सेपरेट हो जाएगी, कर दो सेपरेट सेपरेट। तो यहाँ पे हो जाएगा वन प्लस साइन ए का होल स्क्वायर और इसके लिए special root divided by under root one minus sine A. देखो वन माइनस साइन ए ये किसका आइडेंटिटी है, ये आइडेंटिटी होता है कॉस स्क्वायर ए। याद आया, तीन आइडेंटिटी होते हैं, उसमें से जो sine square theta plus cos square theta equal to one होता है, तो उसी से ये one minus sine square theta को मैंने निकाला तो कॉस स्क्वायर थीटा आ गया। अब हम लोग यहाँ देख रहे हैं कि जो रूट है दोनों में, ये स्क्वायर से ये कैंसिल हो जाएगा और ये रूट से ये स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, तो बचेगा क्या, वन प्लस साइन ए। क्या बचा, one plus sine A divided by cos A. ठीक है, यहां से कॉस ए बचा और यहां से वन प्लस साइन ए बचा। अब जब इसको हम लोग सेपरेट सेपरेट करेंगे, देखो चूंकि यहाँ पे ये कॉस ए है ना, इसको इससे सेपरेट कर दो और इसको एक बार इससे सेपरेट कर दो, तो इसको जब सेपरेट करेंगे तो हो जाएगा one minus one divided by cos A, चूंकि यहाँ बीच में प्लस है तो प्लस होगा, और sine A divided by cos A. जब तुम इसे ऐड करोगे तो तो ये तुम्हारा वैल्यू यही आएगी। ठीक है, हमने बस इसको सिंपली से सेपरेट कर दिया और हमें ऐसा दिमाग में भी आया कि वन बाय कॉस ए कहीं ना कहीं सेक ए होता है और हमें सेक ए चाहिए, और साइन ए और कॉस ए टेन ए होता है और टेन ए ही चाहिए, तो वन बाय कॉस ए हो जाएगा सेक ए और sine A by cos A हो जाएगा टेन ए, प्रूव्ड। और लिखो equal to R H S. अच्छा, मैंने यहाँ पे एल एच एस लिखना भूल गया था, लिख देना फ्रॉम एल एच एस। ठीक है, हम लोगों ने किया क्या, हम लोग पहले क्वेश्चन को एनालिसिस किए और क्वेश्चन को देखा। यहाँ पे जो क्वेश्चन है वो यहाँ तक आंसर हो चुका है। ठीक है, जो क्वेश्चन था वो रूट में था, हमें किसी ना किसी तरीके से इसे जो रूट का है, ये जो अंदर का वैल्यू है, इसे किसी ना किसी तरीके से स्क्वायर के फॉर्म में लाएंगे ताकि स्क्वायर और स्क्वायर रूट दोनों कैंसिल हो जाए और सिर्फ हमारा जो वैल्यू बचेगा बस उसे किसी तरीके से सेक ए और टेन ए के फॉर्म में प्रेजेंट कर देना है। बस यही हमारा टारगेट था। जब हम लोगों ने इसे देखा तो हम लोग को दिमाग में आया कि क्यों ना इसको ऐसे नंबर से मल्टीप्लाई कर दें कि ऊपर वाला स्क्वायर हो जाए और उसी नंबर से अगर डिवाइड भी कर दे तो इक्वेशन में फर्क नहीं पड़ेगा। ठीक है, इससे बेनिफिट क्या हो गया कि वन प्लस साइन ए जो है स्क्वायर में चला गया और ये रूट से ये कैंसिल हो गया, और यहाँ पे देखा मैंने कि one minus sine square A हो चुका है जो कि कॉस स्क्वायर ए होता है, यहाँ भी स्क्वायर और यहाँ भी स्क्वायर, स्क्वायर से स्क्वायर कैंसिल हो गया, और यहाँ पे जब हम लोग देखें तो one plus sine A divided by cos A हुआ, और वन को जब कॉस से डिवाइड किए तो हो जाएगा सेक, और साइन को जब कॉस से डिवाइड किए हो गया टेन, और वही हमें चाहिए था। बस इतना ही सा आंसर था। अब बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर। अब देखो इसको सॉल्यूशन कैसे करेंगे। तो देखो हमें जरा सा क्वेश्चन को एक बार फिर से एनालिसिस करो, और एनालिसिस करते के साथ पहले एक बार क्वेश्चन को अच्छा से देखो। हमें जो ये, ये जो इक्वेशन दिया हुआ है इसको बराबर करना है tan थीटा के, ठीक है। तो जब इसे हमें tan थीटा के फॉर्म में करना है तो tan थीटा क्या होता है, tan थीटा होता है sine theta divided by cos theta. अब जरा तुम यहाँ पे सोचो कि यहाँ भी साइन ऊपर में जो न्यूमिनेटर है, न्यूमिनेटर पे हमें ऊपर में हमेशा साइन दिख रहा है और नीचे हमेशा कॉस दिख रहा है, तो साइन बाय कॉस तो कहीं tan होता है। तो अगर हम इससे किसी तरह के यहाँ से साइन बाय कॉस को कॉमन निकाल लें तो वो tan बन जाएगा और बाकी की जो वैल्यूज है उसे वन प्रूफ कर देते हैं तो ये tan सीधा सीधी प्रूफ हो जाएगा। अब देखो कैसे, जब तुम क्वेश्चन को एनालिसिस किया तो तुम देख रहे हो कि इस वाले इक्वेशन पे यहाँ पे साइन है और यहाँ भी साइन है, और यहाँ साइन का जो पावर वन है और यहाँ पे ए, तीन है, यहाँ कॉस है, यहाँ से कॉस है, कॉस कॉस नीचे से कॉमन निकल जाएगा, ऊपर से साइन साइन कॉमन निकल जाएगा और हो जाएगा sine theta divided by cos theta जो कि tan थीटा हो, ठीक है। और जितने भी वैल्यूज एक्स्ट्रा बच जाएंगे और उनको सिर्फ और सिर्फ वन प्रूफ कर देना है, ठीक है। अब देखो कैसे करते हैं, तो लिखो फ्रॉम एल एच एस। अगर समझ में नहीं आया हो तो तुरंत क्लियर हो जाएगा। इसमें से क्या करो, ऊपर में दिख रहा है कि साइन थीटा साइन थीटा ऊपर में दोनों में है, तो इसमें से कॉमन निकाल दो। कॉमन निकाला हमने, देखा यहाँ पे साइन थीटा कॉमन चला गया, यहाँ पे क्या बचा, यहाँ बचा वन माइनस टू साइन, चूंकि यहाँ पे एक साइन बाहर चला गया तो साइन स्क्वायर थीटा हो गया, ठीक है, डिवाइडेड बाय, अब यहाँ पे देखो यहाँ से कॉस कॉस कॉमन निकल गया तो हो जाएगा कॉस थीटा बाहर चला गया, ठीक है, और यहाँ से टू माइनस, ठीक है, two minus, sorry sorry minus नहीं कॉस हो जाएगा ना, टू कॉस स्क्वायर, ठीक है, थीटा माइनस वन, वन क्यों, क्योंकि यहां से कॉस निकल चुका है तो यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ वन बचेगा। अब हम लोग आगे क्या करें, देखो साइन बाय कॉस तो टेन हो गया, ठीक है, और हमें टेन ही चाहिए। अब जितने भी वैल्यू ये बचे हैं इन सभी को किसी तरह किसी तरीके से कट करके वन लाना है। तो बताओ यहाँ पे और ये वाला और ये वाला कभी कटेगा आपस में, तो आंसर है नो। क्यों नहीं कटेगा, क्योंकि ऊपर वाला कहीं ना कहीं साइन के फॉर्म में है, सारे जितने भी ऊपर वाले हैं सब साइन के फॉर्म में है, साइन थीटा के फॉर्म में, और नीचे वाला कॉस थीटा के फॉर्म में, तो साइन और कॉस तो कभी कटेगा नहीं जिंदगी में, ठीक है। तो हम लोग को क्या करना पड़ेगा, ये जो कॉस स्क्वायर है, हमें जैसे ही यहाँ स्क्वायर दिखा, कॉस के ऊपर स्क्वायर दिख गया, हम लोग के तुरंत दिमाग में चमक गया कि one minus sine square theta कहीं ना कहीं कॉस स्क्वायर थीटा होता है। फिर हम लोग देखें कि अरे ये तो, ये पूरा टर्म को हम लोग किसी ना किसी तरीके से साइन के फॉर्म में तोड़ सकते हैं, ठीक है। ये पूरे जो कॉस स्क्वायर थीटा है इसको साइन के फॉर्म में तोड़ सकते हैं। अब इसको कट करने का आसान तरीका मिल जाएगा, देखो कैसे।
साइन बाय कॉस क्या हो गया, सीधा लिख दो आंसर में टेन, टेन थीटा, ठीक है। अब देखो यहाँ पे ऊपर वाले को एज इट इज छोड़ दो, क्या हो जाएगा one minus two sine square theta. ये कंफ्यूज मत करना मुझे, यहाँ पे मैंने करली ब्रैकेट लगाया और यहाँ पे स्मॉल ब्रैकेट लगाया, ये बस मेरा मूड किया मैंने लगा दिया, ठीक है। टेन थीटा तो आंसर आ गया है, ठीक है। अब हमें बस इसे सॉल्व करना है। अब यहाँ तुम जरा इमेजिन करो, ठीक है, ये टू तो टू रह गया और कॉस स्क्वायर थीटा के जगह हम लोग क्या ऐसा लिख सकते हैं, हाँ या ना? क्या हम लोग ऐसा लिख सकते हैं किसके जगह, कॉस स्क्वायर थीटा की जगह? हाँ बिल्कुल लिख सकते हैं, क्योंकि sine square theta plus cos square theta equal to one होता है। अब जब यहां से हम लोग जब कॉस स्क्वायर थीटा का वैल्यू निकालेंगे तो साइन स्क्वायर उधर चला जाएगा, यानी कि हो जाएगा one minus sine square theta, ठीक है। तो वन माइनस साइन स्क्वायर, यहाँ कॉस स्क्वायर थीटा के जगह पे one minus sine square theta रख दिया। अब देखो यहाँ इसका जादू, इस रखने का बेनिफिट क्या होगा, इक्वल टू था इक्वल टू रहा, टेन तो टेन ही रहेगा ना, क्योंकि वो तो आंसर आ चुका है। अब बस इसे वन प्रूफ कर रहे हैं। यहाँ पे क्या करो कि जो ऊपर में है उसे एज इट इज रहने दो, साइन स्क्वायर थीटा। नीचे वाले को बस हमने किसी तरीके से साइन स्क्वायर थीटा के फॉर्म में ले आया। अब इसे यहाँ से ब्रैकेट को तोड़ दो, जब ब्रैकेट तोड़ेंगे तो सारे जितने भी टर्म्स है उसके मल्टीप्लीकेशन सबसे मल्टीप्लाइड हो जाएंगे, तो टू इंटू वन टू हो जाएगा और two into minus sine square theta हो जाएगा two sine square theta minus one. अब एक मिनट, ये मैंने एक्स्ट्रा लिख दिया, इसको मैं इरेज कर दूं, ठीक है, ये इसका पार्ट नहीं है। इससे बेनिफिट क्या हुआ कि यहाँ पे जो tan थीटा था ये तो tan थीटा ही रहेगा, ठीक है, और वन माइनस क्या रहेगा, one minus two sine square theta sine square theta रहा। अब तुम यहाँ देखो, यहाँ नोटिस करो कि यहाँ दो में से एक को घटा दोगे तो यहाँ पे वन बचेगा, ठीक है, क्या बचेगा वन, और one minus two sine square theta हो गया। अब जरा देखो क्या ऊपर वाला टर्म और नीचे वाला टर्म एक ही जैसा दिख रहा है, तो हाँ बिल्कुल दिख रहा है। तो अब हम लोग इसको इस यहाँ से यहाँ और यहाँ से यहाँ को कैंसिल कर देते हैं। यहाँ से फिर क्या बचेगा, यहाँ से हमारे पास वन बचा और वन को tan थीटा से मल्टीप्लाइड कर दो, तो tan theta into one equal to tan theta, जो कि इक्वल टू है आर एच एस का, किसके बराबर है आर एच एस का। और यही प्रूफ करना था और यही देखो प्रूफ आ भी गया, हेंस प्रूफ्ड, दैट्स इट। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर किसमें, एट में। अब इसको सॉल्व कैसे करेंगे, तो पहले सॉल्यूशन लिखेंगे तभी सॉल्यूशन करेंगे, ठीक है। अब हम लोग क्या करते हैं ना, ये जो स्क्वायर है इस स्क्वायर को और इस स्क्वायर को एक्सपेंड कर देते हैं, उसके बाद जो होगा सोचा जाएगा। हम लोग क्या करेंगे, ये चूंकि देखो यहाँ पे जो भी वैल्यूज हैं वो सिंगल सिंगल टर्म में है, लेकिन यहाँ जो वैल्यूज है ये स्क्वायर के फॉर्म में है और हमें किसी ना किसी तरीके से ये जो स्क्वायर का फॉर्म है, ठीक है, इसे रिमूव करना होगा, इसे सेपरेट करना होगा। तो सेपरेट कैसे करेंगे, हमें यहाँ पे a प्लस बी का होल स्क्वायर लगाना पड़ेगा। A प्लस बी का होल स्क्वायर जो कि होता है a square plus b square minus two a b.
ठीक है, अब चलो इसको सॉल्व करते हैं। तो पहले हम लोग किससे ले लेंगे, from L H S. L H S क्या कह रहा है, कह रहा है sine A plus cosec A, sorry cosec है, कोसेक ए इसका whole square plus cos A plus sec A, अब इसका भी स्क्वायर करना है। ठीक है, हम लोग का क्या टारगेट रहेगा कि बस किसी तरह इसे एक्सपेंड करना है। ठीक है, तो चलो इसको एक्सपेंड करो, ए प्लस बी का होल स्क्वायर निकालो तो हो जाएगा ए स्क्वायर यानी कि sine square A plus B square यानी कि कॉस स्क्वायर ए, कोसेक है ना भाई, कोसेक है ये, cosec square A plus two A B, two into sine A cosec A, right. ये हो गया तुम्हारा इतना दूर का आंसर। प्लस में करो, यहां से जब इसे तोड़ोगे तो हो जाएगा कॉस स्क्वायर ए, क्योंकि A square cos square A, B square यानी कि sec square A plus two into cos A sec A. ये बिल्कुल होगा, हाँ बिल्कुल होगा। ठीक है, इसे एक्सपेंड किया मैंने ये आया, और इसे एक्सपेंड किया तो ये आया। ठीक है, अब हम लोग क्या करेंगे, हम लोग जस्ट इसे फिर से क्वेश्चन को जब अब तुम यहाँ सॉल्व किया, इसे एनालिसिस करोगे, तुम यहाँ पाओगे कि साइन स्क्वायर ए और यहाँ कॉस स्क्वायर ए कहीं ना कहीं वन हो जाएगा। और हमें यही टारगेट ही है कि किसी तरीके से जो एक्सपेंड किया हुआ चीज है अब इसे फैला दिया, लेकिन अब इसे समेटो। ठीक है, अब इसे समेटेंगे तो क्या होगा, तो हो जाएगा sine square A plus cos square A, इन दोनों को एक पास ले आया, अब इनका मैरिज करवा दो और इनका मैरिज का जो रिजल्ट होगा वन हो जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे ये आइडेंटिटी लग जाएगी, sine square theta plus cos square theta equal to one. ठीक है, अब आगे क्या करें सर, तो देखो जस्ट इमेजिन करो कि यहाँ पे कॉस कोसेक, इसको भी लिख दो, कोसेक स्क्वायर ए प्लस यहां से लिख दो सेक स्क्वायर ए, इन दोनों को भी एक पास कर दो, लेकिन ये दोनों वन नहीं होंगे क्योंकि इनके बीच में कोई रिलेशन होता ही नहीं है। अब जब रिलेशन होता ही नहीं है तो हम लोग इतना झंझट क्यों करें। ठीक है, बट हमें यहां से अब हमें पता चलेगा, वो क्या चलेगा कि two sine A, sine A को साइन ए मैं लिख देता हूं, और एक बात मुझे बताओ, क्या कोसेक ए को मैं कोसेक ए को वन बाय साइन ए लिख सकता हूं, हाँ या ना? तो सर ये आपने कैसे किया, तो अगर आपको नहीं पता सर तो अब जरा सा इसे देखो, ठीक है, इसे एक बार देखो। चलो मैं तुम्हें एक, वो फॉर्मूला एक बार फिर से रिवीजन करा देता हूँ। मैंने क्या बताया था आपको कि पहले एक हेक्सागोन बनाओ, ठीक है, एक हेक्सागोन बनाया, यहाँ लिखो साइन, यहाँ लिखो कॉस, यहाँ लिखो टेन, यहाँ लिखो कॉट, यहाँ लिखो सेक और यहाँ लिखो कोसेक, ठीक है। साइन को कोसेक से मल्टी ये कर दो, मिला दो, कॉस को सेक से और टेन को कॉट से मिला दो, ये बीच में हो गया वन, ठीक है। Sine square theta plus cos square theta equal to one होता है। अब इसी पैटर्न को सेम रिपीट कर दो, एक छोड़ के एक, ठीक है। ये तीन आइडेंटिटी हो सके, लेकिन इनके जो सामने वाला होता है इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन वन होता है, ये मैंने आपको बताया था। तो cos square sorry cos theta into sec theta equal to one होता है और sine theta plus cos into cos theta equal to cosec theta into one होता है। मतलब साइन और कोसेक को मल्टीप्लाई करेंगे तो वन होगा। तो जस्ट इमेजिन करो कि यहाँ जो है साइन है और कोसेक है, इन दोनों को मल्टीप्लाइड करेंगे तो वन हो जाएगा। अब ये भी अगर समझ में नहीं आया तो कैसे करेंगे कि साइन जो है साइन ए को साइन ए रखा और कोसेक ए जो होता है वो साइन का इनवर्स होता है, इसे ऐसे रखा तो साइन ए और साइन ए कैंसिल हो गया, ठीक है। यहाँ पे जब कैंसिल हो गया तो यहाँ पे वन ही आ जाएगा, ठीक है, टू हो जाएगा क्योंकि ये टू से मल्टीप्लाइड में है। अब यहाँ पे देखो कॉस ए, कोस ए, कॉस ए और सेक ए, इन दोनों को मल्टीप्लाइड करेंगे तो वन होगा, ठीक है। तो हम लोग इसको सीधा लिखो two into cos A into sec A को मैं वन बाय कॉस ए लिख सकता हूं, ठीक है। अब जब इसे सॉल्व करो फर्दर तो हम लोग क्या क्या पाएंगे, sine square theta plus cos square theta equal to one होता है, ठीक है। और यहाँ पे चेक करो तो कोसेक स्क्वायर ए को मैं इसी तरह लिख देता हूं कोसेक स्क्वायर ए, ठीक है, और सेक स्क्वायर ए को मैं उसी तरह लिख देता हूं सेक स्क्वायर ए। अब यहाँ प्लस में हो जाएगा टू, देखो यहाँ से चूंकि ये साइन ए और साइन ए कैंसिल हो गया, ये साइन ए और ये साइन ए कैंसिल हो गया, यहाँ बचेगा सिर्फ और सिर्फ टू, और यहाँ भी ये कॉस ए कॉस ए कैंसिल हो गया, बचेगा यहाँ पे सिर्फ टू। फिर जब इसे फर्दर तुम सॉल्यूशन करोगे तो टू प्लस टू फोर हो जाएगा और एक यहाँ पे आ जाएगा five, five plus cosec square A plus sec square A. अब जरा देखो और आंसर को देखो, क्या तुम्हें ये आंसर सेम दिख रही है? मैं अगले स्लाइड पे चलता हूं। अब तुम यहां देखो तो तुम्हें लाना है ये वाला वैल्यू, तुम्हारे पास फिलहाल ये वाला वैल्यू आ चुका है। अब तुम जरा इमेजिन करो, ठीक है, क्या तुम इस इस वाले जो तुम्हारा अभी तक आया है five plus cosec square A और सेक स्क्वायर ए, क्या तुम्हें ये चाहिए? तो आंसर है नहीं। हमें देखो, लेकिन एक बात हमें यहां से पता चल रहा है और ये पता चल रहा है कि कोसेक को मैं कन्वर्ट कर सकता हूं कॉट में, कोसेक को कॉट में कन्वर्ट कर सकता हूं, उनके बीच का आइडेंटिटी होती है, ठीक है। तो मैं कोसेक को कॉट में कन्वर्ट बिल्कुल कर सकता हूं आराम से, और सेक को मैं टेन में कन्वर्ट कर सकता हूं, ठीक है। अब यही वैल्यूज को मैं जब यहां रख दूंगा तो देखो कैसे कैसे चेंज हो जाएगी। तो वही बताओ, फाइव प्लस कॉट स्क्वायर को मैं क्या लिख सकता हूं, तो कॉट स्क्वायर को लिख सकता हूं one plus देखो कोसेक को, कोसेक स्क्वायर को क्या लिख सकता हूँ, one plus cot square A equal to cosec square A होता है, ठीक है। अब जब यहां से one plus cot square A लिख दूंगा कोई दिक्कत होगी क्या, one plus cot square A किसके जगह पे लिखा मैंने, कोसेक स्क्वायर ए के जगह पे, प्लस का प्लस हो गया। अब बताओ सेक स्क्वायर को मैं क्या लिखूंगा, तो सेक स्क्वायर को लिख सकता हूँ one plus tan square A equal to sec square A. ये यही होता है, हमें टेन सेक से कोई मतलब ही नहीं है, हमें टेन चाहिए। तो अगर सेक स्क्वायर के जगह मैं ये रख दूं, ये पूरा रख दूं, तो कहीं ना कहीं हमें टेन स्क्वायर का वैल्यू मिल जाएगा जो कि हमें चाहिए भी। तो हमें क्या रख दूंगा इसके जगह पे, one plus tan square A, ठीक है, ये हो गया। अब जब तुम इसे ब्रैकेट को हटाओगे तो यहां देखो कि five plus one plus one, ठीक है, कितना हो गया, सेवन, थाला फॉर द रीजन, ठीक है। और यहाँ पे क्या हो गया, cot square A plus tan square, तो हो जाएगा cot square A plus tan square A. और यही हमें चाहिए था और यही आ भी चुका है और यही प्रूफ भी हुआ, प्रूफ्ड आर एच एस। देखो क्या किया मैंने वो समझो, हमने क्या किया कि ये जो सॉल्यूशन दी हुई थी हमें देखा कि इसे कहीं ना कहीं स्क्वायर के फॉर्म में है और हमें स्क्वायर के फॉर्म से कोई मतलब नहीं है, हमें सिर्फ इसे एक्सपेंड करना है, ठीक है। तो जब हमने इसको एक्सपेंड किया तो ये वन ए प्लस बी का होल स्क्वायर के फॉर्म में है, तो हमें A square plus B square का A square A plus B का होल स्क्वायर के फॉर्म में इसे तोड़ना पड़ेगा, जो कि होगा A square plus B square minus two A B, ठीक है। तो जब इसे मैंने तोड़ा, सॉरी यहाँ पे प्लस होगा ना, तो प्लस का यहाँ प्लस होना चाहिए, यहाँ पे माइनस क्यों लिख दिया मैंने, चलो कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि यहाँ प्लस था तो प्लस ही होगा ना, यहाँ से मैंने शायद बाय मिस्टेक हो गया। बट देखो इसे जब इसे मैंने फर्दर एक्सपेंड किया तो sine square theta plus cos square theta के फॉर्म में था, ठीक है, sine square theta plus cosec square theta के फॉर्म में था। इसे जब तोड़ा तो ये आया और इसे तोड़ा तो ये आया, और जब तोड़ते गए सॉल्यूशन करते गए तो यहाँ पे हमने एक बार चेक किया तो देखा sine A into cosec A है, तो कोसेक ए और साइन ए क्या होता है, वन मल्टीप्लाइड होता है इन दोनों का। तो मैंने इसके जगह पे वन रखा तो वन को जब टू से मल्टीप्लाई किया तो टू हुआ, और इसके जगह पे टू रखा तो टू हुआ, तो टू प्लस टू फोर होता है, फोर प्लस वन फाइव होता है। और ये जो वैल्यू है हमने इसे जस्ट नोट किया, हमें जो चाहिए था वो चाहिए था टेन और कॉट, हाँ, लेकिन यहाँ पे कोसेक और सेक है। तो हमने जब इसे नोटिस किया तो पता चला कि कोसेक को मैं कॉट के फॉर्म में लिख सकता हूँ और सेक को मैं टेन के फॉर्म में लिख सकता हूँ। तो इन दोनों को मैंने जब इसके फॉर्म में लिखा तो देखो कोसेक को क्या लिख दिया, one plus cot square A, और सेक स्क्वायर ए को क्या लिखा, one plus tan square A. और जब इसको पुट किया तो वैल्यू हमें पता चल गई seven plus cot square A plus tan square A, और जो कि हमें यही चाहिए था और यही आ भी गया, हेंस प्रूफ्ड। तो चलो यार क्वेश्चन नंबर आज इतना ही रहने देते हैं। क्वेश्चन नंबर जो बाकी दो को जो बचा है हमारे पास, वो ये जो दो क्वेश्चन बचे हुए हैं टेन नाइन और टेन, इनको मैं अगले लेक्चर पे कंप्लीट करूंगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।